सुप्रभातम बच्चों, आज हम कक्षा पाँचवीं के भाषा अभ्यास को करेंगे, जिसमें हमारा आज की वीडियो में बच्चों पार्ट पंद्रह होगा और पेज नंबर होगा बच्चों हमारा सिक्सटी वन और सिक्सटी टू। ठीक है बच्चों तो पार्ट पंद्रह में हम प्रश्न नंबर चार को करेंगे। नीचे दिए गए वाक्यों को सही कारक चिन्हों से पूरा कीजिए। जो उसके निशान हो गए उससे हमने पूरा करना है। तो पहले में बच्चों आपने टिक करना है पर, सेकंड में टिक करना आपने मैं, और थर्ड में आपने पर से इसको पूरा करना है, और फोर्थ में आपने इसको मैं से पूरा करना है। तो फर्स्ट है बच्चों आपका सड़क पर कारें आ जा रही थी। सेकंड है चींटियाँ डिब्बे में घुस गई। थर्ड है उसके सिर पर टोपी थी। और फोर्थ में मेरे हाथ में खुजली होने लगी। ठीक है, अब फिफ्थ है नीचे दिए गए वाक्यों में मोटे काले शब्दों पर ध्यान दीजिए। तो इसमें जैसे फर्स्ट में होगा कि, इस पर ध्यान देना आपने, ठीक है। और सेकंड में बच्चों आपका आपके, और थर्ड में है के, फोर्थ में आपका का, और फिफ्थ में आपका की। तो इसमें क्या है का, इसमें की के का, तो ये कारक कौन सा आपका संबंध कारक चिन्ह है, मीन्स आपका छठा कारक। फिर है सिक्स आपका नीचे दिए गए वाक्यों में संबंध कारक चिन्हों पर घेरा लगाइए। तो को है बच्चों आपका मैंने शालू की किताब नहीं ली, तो क में टिक करना आपने, घेरा लगाना की पे। सेकंड में आपने घेरा लगाना है का पर, उसने लोहे का गोला फेंका, तो ख में आपने का को टिक करना है। और थर्ड में आपने चोरों के सरदार को पकड़ लिया गया, इसमें के और को को टिक घेरा लगाना आपने। और फोर्थ में उनके घर आग लग गई, तो उसमें टिक करना आपने उनके को। ठीक है बच्चों, ये हो गया हमारा पेज नंबर सिक्सटी वन। अब हम सिक्सटी टू को पेज करेंगे, सिक्सटी टू पेज को करेंगे, जिसमें हमारा प्रश्न नंबर सात होगा, उचित कारक चिन्ह का के के से वाक्यों को पूरा कीजिए। तो फर्स्ट है बच्चों, माँ ने चावल की खीर बनाई। सेकंड में है कुत्ते की पूंछ टेढ़ी ही रहती रहती है।
और थर्ड है फूलों की डालियाँ झुक गई, थर्ड में की आएगा। और फोर्थ में आएगा बच्चों की किताबें रख दो। फिफ्थ है मटर के दाने निकालो। सिक्स है बच्चों मदन का भाई आया। तो पहले में आएगा बच्चों की, दूसरे में भी की आएगा, और थर्ड में भी की, और फोर्थ में भी आएगा की, और फिफ्थ में भी आएगा के, और सिक्स में आएगा बच्चों आपका का। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। शेष जो होगा उसको हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद। आपका दिन शुभमय हो।